किसान साथियों नमस्कार, मैं सोनू, स्वागत है आपका हमारे channel black gold farming पे। किसान साथियों ऐसा अक्सर देखा जाता है जब हमारे पशु बच्चा दे देते हैं, 20 से 21 दिन हो जाता है, एक महीने हो जाता है, फिर भी हमारे पशुओं के जो पीछे से जो योनि से सफ़ेद पानी निकलता है वो बंद नहीं होता है। कहीं कहीं ऐसा देखा जाता है कि हमारे पशुओं के पीछे से जो है सफ़ेद पानी के साथ साथ ब्लड भी आता रहता है। तो किसान साथियों ये जो है हमारे पशुओं के बच्चेदानी में इन्फेक्शन की वजह से होता है। कभी ऐसा होता है कि जेर अटक जाता है, आप डॉक्टर से सफिया करवाते हैं या जेर गिरते समय भी सही ढंग से जेर नहीं गिर पाता है की वजह से इन्फेक्शन फैल जाता है और इसी के कारण से हमारे पशुओं के जो है योनि से सफ़ेद पानी, ब्लड वगैरह आता रहता है। तो किसान साथियों आज हम इसका बहुत ही बढ़िया इलाज लेके आए हुए हैं, बिल्कुल देसी तरीके से है। ये आप घर पे ही कुछ घर के सामग्री से, किचन के कुछ आइटम से अपने जानवर के बच्चेदानी का इन्फेक्शन, सफ़ेद पानी आना, ब्लड आना, ये सारी समस्याएँ आप ठीक कर सकते हैं। और इस जो फार्मूला जो मैं आपको बता रहा हूँ, केवल आपको अपने पशु को पाँच से छः दिन कंटिन्यू देना है और ये 100% आपके पशु के बच्चेदानी में इन्फेक्शन है या सफ़ेद पानी आ रहा है, ब्लड आ रहा है, ये सारी समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। तो किसान साथियों इस फार्मूले को बनाने के लिए आपको चने का बेसन लेना है 100 ग्राम और किसान साथियों इसके साथ साथ आपको 150 ग्राम देसी घी लेना है। और देसी घी मतलब जो दही जमाने के बाद से घी निकाला जाता है मक्से के साथ, वो वाले देसी घी आपको लेने हैं। और किसान साथियों इसके साथ साथ आपको मिश्री लेना है, जैसा कि आप इस इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। ये शुगर चीनी का ही पार्ट होता है मिश्री, जो आपको पंसारी के दुकान पे आसानी से मिल जाता है। आपको मिश्री लेने हैं कम से कम 70 से 80 ग्राम। और किसान साथियों इस तीनों आइटम को आपको मिला के एक हलवा तैयार कर लेना है। सूजी का हलवा बनाया जाता है, उसी तरीके से आप कढ़ाई में घी डाल के उसके बाद आपको जो है बेसन डाल के और मिश्री डाल के हलवा तैयार कर लेना है। जैसा कि हलवा बनाया जाता है, आप सभी को पता होगा हलवा क्या होता है। और किसान साथियों इसके साथ साथ आपको जो है 20 से 25 ग्राम हल्दी भी मिलाना है। और हल्दी बिल्कुल गांठ वाली हल्दी होनी चाहिए, मार्केट वाली हल्दी नहीं होनी चाहिए, पैकेट वाली हल्दी नहीं होना चाहिए, क्योंकि पैकेट वाले हल्दी में अनाज का मिश्रण होता है। ये मैं जो है कई वीडियो में बताया हूँ। जो आप हल्दी अपने पशु के ऊपर इस्तेमाल करें वो किसान साथियों हल्दी गांठ वाली हल्दी ले, उसका घर पे ही पाउडर बनवाएं। अगर मिक्सी हो तो घर पे ही पाउडर बनवाएं, आप ग्राइंडर मिक्सी में मिक्स पीस करके घर पे ही पाउडर बनवाएं, या तो आप सिलबट्टे पे पीस के घर पे ही पाउडर बनाएं। तो वो हल्दी आपको लेनी है, गांठ वाली हल्दी लेनी है किसान साथियों।
और आपको इसमें जो आपने हलवा तैयार किया है, हलवे में आपको 20 से 25 ग्राम हल्दी ऐड कर देनी है। हल्दी किसान साथियों हमारे जानवरों के ऊपर बहुत ही अच्छे से काम करता है, हमारे जानवर के शरीर के बाहर के भी इन्फेक्शन दूर करता है और शरीर के अंदर भी कहीं इन्फेक्शन है उस पर भी बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो आपको इस हलवे में अगर जो आपने हलवा तैयार किया हुआ है, इस हलवे में, इस फार्मूले में आपको हल्दी ज़रूर मिलाना है किसान साथियों। तो आपको 20 से 25 ग्राम हल्दी मिलाने के बाद साथियों इसे अपने पशु को शाम के टाइम में खिलाना है, जब आपका पशु खाना पीना खा के बिल्कुल आराम रेस्ट मूड में जब बैठे, जब खूंटे पे बन जाए, तब इस फार्मूले को आपको देना है। और किसान साथियों इस फार्मूले को जानवर को पाँच से छः दिन लगातार देना है। जब आप इसे को पाँच से छः दिन लगातार देंगे तो जो आपके पशु के योनि से सफ़ेद पानी आने की समस्या है और ब्लड आने की समस्या है, ये सारी समस्या 100 परसेंट गारंटी है किसान साथियों दूर हो जाएगा। और ये फार्मूला 101 परसेंट काम करता है हमारे पशु के बच्चरदानी के इन्फेक्शन को दूर करने में, सफ़ेद पानी आने में, ब्लड आने में बहुत ही बढ़िया कामगर है। तो किसान साथियों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको कहीं ना कहीं लाभ देगा। किसान साथियों इसी के साथ साथ हमसे जुड़ने के लिए, हमारे इस चैनल से जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन घंटी जरूर दबाएं ताकि अगले नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचे और आप उसका लाभ उठा सके।